Hello everyone, welcome to Lesson Session Academy. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग सिक्स क्लास की geography का chapter 2 latitudes and longitudes करेंगे। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन देती हूँ कि बेसिकली latitudes एंड Longitudes क्या होते हैं। देखिए, globe के बारे में तो आप लोगों को पता ही है ना, आप लोगों ने इसे देखा भी होगा। तो देखिए, हमारे अर्थ के ऊपर दो तरीके की लाइंस होती हैं। जो इस तरीके की लाइन होती है इसको हम लोग latitudes कहते हैं, एंड जो इस तरीके की लाइन होती है इसको हम लोग Longitudes कहते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग इस चैप्टर में किन चीज़ों के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो हमने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा कि हमारी जो प्लेनेट जो अर्थ है वो स्पेयर नहीं है। अर्थ की जो शेप है उसको हम लोग जियोइड कहते हैं, जी ई ओ I D, और अर्थ जो है वो स्पेयर नहीं है। अर्थ जो है वो स्लाइटली फ्लैटेंड है, यानी थोड़ी सी चिपटी है कहाँ पर, नॉर्थ पोल पे और साउथ पोल पे, और थोड़ी सी बल्ज है कहाँ पर, मिडिल में, यानी ये नॉर्थ पोल पर और साउथ पोल पर थोड़ी सी चिपटी है और मिडिल में थोड़ी सी उभरी हुई है, थोड़ी सी बल्जी है। अब क्या आप इसे इमेजिन कर सकते हो कि ये कैसे दिखती होगी? आप इसका एक आइडिया लेने के लिए आप जो आपके क्लासरूम में जो globe है उसको भी आप इजीली देख सकते हो और एक आइडिया ले सकते हो कि हमारी जो अर्थ है वो कैसे दिखती होगी। globe जो होता है वो एक ट्रू मॉडल होता है हमारी अर्थ का, या फिर एक मिनिएचर फॉर्म होता है, यानी एक छोटा फॉर्म होता है हमारी अर्थ का। globe जो होते हैं वो साइज़ में और टाइप में वेरी कर सकते हैं। कुछ जो globe होते हैं वो बड़े होते हैं जिनको हम ईजिली कैरी नहीं कर सकते। कुछ जो होते हैं स्मॉल पॉकेट globes होते हैं, और कुछ जो होते हैं इस globes लाइक बैलून्स होते हैं, यानी बैलून्स की तरह कुछ globes होते हैं जिनके, जिनको आप इन्फ्लेट करके ईजिली जो है वो कैरी कर सकते हो। globe जो होते हैं वो फिक्स नहीं होते, मतलब उनके जो साइज होते हैं वो फिक्स नहीं होते हैं। globe जो होता है सेम उसी तरीके से रोटेट करता है जिस तरीके से जो हमारा लट्टू होता है ना उस तरीके से रोटेट करता है, या फिर जो पॉटर का जो व्हील होता है वो जिस तरीके से रोटेट करता है, तो हमारा जो अर्थ होता है या globe जो होता है वो भी उस तरीके से रोटेट करता है। globe पर हम लोग कंट्रीज़ को, कंटिनेंट्स को एंड जो ओशियंस होते हैं उनको उनके करेक्ट साइज़ में शो करते हैं। करेक्ट साइज़ से कहने का ये मतलब है कि यहाँ पर उनके जो कंपेरेटिवली साइज़ है उनका जो एक रेशियो निकाल के उनका जो साइज़ निकाला जाता है उस फॉर्म में उनको दिखाया जाता है। तो अब आगे ये है कि आ, किसी भी चीज़ जो मतलब स्पेयर शेप में हो, जैसे कि हमारी अर्थ है, उस पे किसी लोकेशन को डिस्क्राइब करना काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो क्वेश्चन ये अराइज होता है कि ऐसी चीज़ पर हम लोग किसी प्लेस को लोकेट कैसे करेंगे। तो इसके लिए हमें कुछ सर्टेन पॉइंट्स चाहिए रेफरेंस के और कुछ लाइंस चाहिए ताकि हम किसी प्लेस की जो लोकेशन है उसको फाइंड आउट कर सकें। अब आप नोटिस करोगे कि हमारे globe में जो होता है एक नीडल फिक्स होती है टिल्टेड मैनर में, जिसको हम लोग axis कहते हैं। तो एक बार मैं इसको आप लोग को पिक्चर में दिखा देती हूँ। तो देखिए जो हमारा globe है इसमें एक नीडल है, ये जो नीडल है वो फिक्स है टिल्टेड मैनर में, यानी थोड़ी सी झुकी हुई है। कितनी झुकी हुई है ये 23.5 डिग्री का जो है एंगल बनाती है, और इसको हम लोग क्या कहते हैं, यही axis है। जो ये axis होता है ये globe को जो है वो टू पॉइंट से होकर गुजरता है, जिसको हम लोग कहते हैं north pole and south pole. North pole और साउथ पोल, ये देखिए ये दो पॉइंट है, ये ये वाला जो रीजन है इसको हम लोग नॉर्थ पोल कहते हैं एंड जो ये वाला रीजन है इसको हम लोग साउथ पोल कहते हैं। तो हमारा जो axis होता है ये टू पॉइंट से होकर गुजरता है, इससे पास होता है। ये globe में जो नीडल होती है यानी जो axis होती है वो वेस्ट टू ईस्ट जो है मूव करती है, जैसे कि हमारी अर्थ भी मूव करती है। देखिए जो हम ऐसे डेली देखते हैं जो सन होता है वो ईस्ट टू वेस्ट जाता है, बट जो हमारी अर्थ होती है, जो globe होता है वो वेस्ट टू ईस्ट मूव करता है, ना कि ईस्ट टू वेस्ट। बट यहाँ पर रिमेंबर रखने वाली ये बात है कि हमारी जो रियल में अर्थ है उसके पास ऐसी कोई भी नीडल नहीं है या कोई भी axis नहीं है जो कि इसके अराउंड मूव करती है। हमने इसको एक मतलब इमेजनरी लाइन माना हुआ है, मतलब ये एक इमेजनरी लाइन है जिसको हम लोगों ने एज्यूम किया हुआ है अपने कन्वीनियंस के हिसाब से, ताकि हम लोग जो डेट है, टाइम है या किसी प्लेस की जो लोकेशन है उसको ईजिली फाइंड आउट कर सकें। एक और इमेजनरी लाइन होता है जो कि globe को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है और उसको हम लोग कहते हैं equator. ये मान लीजिए हमारा globe है, globe को जो है दो इक्वल पार्ट में, मतलब बिल्कुल इक्वल इक्वल दो पार्ट में डिवाइड करता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, equator कहते हैं। जो नदर्न हाफ होता है अर्थ का उसको हम लोग क्या कहते हैं, नदर्न हेमिस्फेयर कहते हैं। और जो सदर्न हाफ होता है इसको हम लोग कहते हैं सदर्न हेमिस्फेयर। यानी ये वाला जो पार्ट होता है, ये वाला जो रीजन होता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, नदर्न हेमिस्फेयर। एंड ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम लोग कहते हैं सदर्न हेमिस्फेयर। सदर्न हेमिस्फेयर या नदर्न हेमिस्फेयर क्यों कहते हैं, क्योंकि देखिए नॉर्थ वाले रीजन में ये वाला पड़ता है और ये वाला जो है वो साउथ वाले रीजन में पड़ता है। और हेमिस्फेयर क्यों कहते हैं, क्योंकि जब कोई भी सर्कल होता है या कोई भी जो स्फेयर होता है उसको हम लोग दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देते हैं तो वो क्या बन जाता है, वो हेमिस्फेयर बन जाता है। तो ये नॉर्थ रीजन में पड़ता है, इस वजह से इसको हम लोग क्या कहते हैं, नदर्न हेमिस्फेयर। एंड ये साउथ रीजन में पड़ता है, इसको हम लोग इसलिए कहते हैं southern hemisphere. They are both equal halves, और ये जो दोनों होते हैं बिल्कुल ये इक्वल हाफ्स होते हैं। इस वजह से क्या होता है, जो equator होता है वो एक इमेजनरी सर्कुलर लाइन होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। किस लिए, जो प्लेसेस हैं उनको लोकेट करने के लिए अर्थ पे, अर्थ पे जितने प्लेसेस हैं उसको लोकेट करने में जो equator है वो हेल्प करता है। और ये जो है एक इमेजनरी लाइन है। All parallel circles from the equator up to the poles are called parallels of latitude. देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात बताई जा रही है कि जितने भी पैरेलल सर्कल्स होते हैं equator से जो कि पोल्स की तरफ जाते हैं, ये हमारा equator है। equator से जितने भी पैरेलल सर्कल्स हैं, ये वाले, ये वाले, ये वाले सारे जो हैं जो कि पोल्स की तरफ जा रहे हैं, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं parallels of latitudes. ये ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ है, फोर्टी डिग्री नॉर्थ है, सिक्सटी डिग्री नॉर्थ है, एटी डिग्री नॉर्थ है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, parallels of latitude. और सेम इसी तरीके से equator के नीचे भी ये जो parallels of latitude बनते हैं। यहाँ पे ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ है तो यहाँ पे ट्वेंटी डिग्री साउथ, फिर यहाँ पे क्या होगा, फोर्टी डिग्री साउथ होगा, यहाँ पे सिक्सटी डिग्री साउथ होगा। सेम इस तरीके से ये जो है वो नीचे भी बनते हैं। और ये जो latitudes हैं वो किसमें मेज़र किए जाते हैं, डिग्रीज में मेज़र किए जाते हैं। ट्वेंटी डिग्री है ना, या फिर फोर्टी डिग्री, सिक्सटी डिग्री, तो ये इनको हम लोग डिग्रीज में मेज़र करते हैं। The equator represent the zero degree latitude, और जो equator होता है वो जीरो डिग्री लैटिट्यूड को रिप्रेजेंट करता है। equator हमेशा किस पे होता है, वो जीरो डिग्री लैटिट्यूड पे होता है और इसी को रिप्रेजेंट करता है। Since the distance from the equator to either of the poles is one fourth of a circle round the earth, it will measure one fourth of three sixty degrees, that is ninety degree. यहाँ पर देखिए, इसको मैं एक पिक्चर के थ्रू समझा देती हूँ क्या कहना चाहते हैं। ये मान लीजिए हमारा अर्थ है या फिर globe है, तो यहाँ से जो equator होता है, जो बीच में equator होता है, equator से आप किसी भी पोल की तरफ जाएं, चाहे तो आप नॉर्थ पोल की तरफ जाएं या फिर आप साउथ पोल की तरफ जाएं, तो equator से नॉर्थ पोल या साउथ पोल की तरफ की जो डिस्टेंस होती है यहाँ से लेकर, और ये जो पूरा डिस्टेंस होता है ये पूरे सर्कल का कितना होता है, ये वन फोर्थ होता है। और इनके बीच का जो एंगल बनता है वो कितना होता है, वो नाइन्टी डिग्री होता है। देखिए जो हमारा सर्कल होता है उसका वो जो कितने डिग्री का होता है, पूरा सर्कल जो होता है वो थ्री सिक्सटी डिग्री का होता है। और थ्री सिक्सटी को हम अगर फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, वो नाइन्टी डिग्री बनेगा। तो सारे जो एंगल्स बनते हैं equator से किसी भी पोल्स की तरफ वो कितने डिग्री बनते हैं, नाइन्टी डिग्रीज के बनते हैं। और ये जो है पूरे सर्कल का वन बाई फोर होता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, और नहीं आया तो आप एक बार वीडियो को बैक करके देख सकते हैं, समझ में आ जाएगा। This 90 degree north latitude marks the north pole and 90 degree south latitude marks the south pole. कहने का मतलब ये है कि जो 90 डिग्री यहाँ पे जो 90 डिग्री ये बन रहा है हमारा नॉर्थ पोल पे, तो जो 90 डिग्री लैटिट्यूड है ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ये नॉर्थ पोल को रिप्रेजेंट करता है। एंड जो 90 डिग्री ये साउथ लैटिट्यूड है ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, हमारे साउथ पोल को। देखिए जितने भी पैरेलल्स होते हैं जो कि नॉर्थ की तरफ होते हैं equator से, उनको हम लोग कहते हैं नॉर्थ लैटिट्यूड। और जितने भी पैरेलल जो कि साउथ की तरफ होते हैं equator के, उनको हम लोग कहते हैं साउथ लैटिट्यूड। ये देखिए पिक्चर में ये ये equator है, equator से नॉर्थ की तरफ जितने भी ये नॉर्थ की तरफ जितने भी ये पैरेलल्स बन रहे हैं इनको हम लोग क्या कहेंगे, नॉर्थ लैटिट्यूड कहेंगे इसको हम लोग। और जितने भी ये साउथ की तरफ बनेंगे इनको हम लोग क्या कहेंगे, साउथ लैटिट्यूड कहेंगे। और जो वैल्यू होती है वो हर एक लैटिट्यूड की, उसको हम लोग वर्ड नॉर्थ और साउथ से जो है वो डिनोट करते हैं। और जनरली इसके लिए जो वर्ड यूज़ किया जाता है वो है एन और S, N for north and S for south. देखिए यहाँ पे एक एग्जांपल के थ्रू बताया हुआ है कि बोथ चंद्रपुर इन महाराष्ट्र, चंद्रपुर जो है महाराष्ट्र में है जो कि इंडिया में है, एंड बेलो होरिजोंटे जो कि ब्राज़ील में है, और ब्राज़ील कहाँ पर है, साउथ अमेरिका में है। ये दोनों ही जो है वो किस पे लोकेट है, ये ट्वेंटी डिग्री लैटिट्यूड पे लोकेट है। But former is twenty degree north of the equator and later is twenty degree south of it. देखिए इसको मैं एक पिक्चर के थ्रू समझा देती हूँ आपको, जल्दी समझ में आ जाएगा।
देखिए जो चंद्रपुर जो कि महाराष्ट्र में, ये किस पे लोकेट है? ये ट्वेंटी डिग्री लैटिट्यूड पे लोकेट है। और जो बेलो हॉरिजॉन्टे है वो भी ट्वेंटी डिग्री पर लोकेट है, ट्वेंटी डिग्री लैटिट्यूड पर। बट यहाँ पर बताया गया है कि जो चंद्रपुर जो कि महाराष्ट्र में है, ये यहाँ पर है, ये ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ पर लोकेट है और जो बेलो हॉरिजॉन्टे है वो ट्वेंटी डिग्री साउथ पर लोकेट है। तो इससे हमें पता चलता है कि equator के नॉर्थ एंड साउथ में जो है जाने से हम इस तरीके से प्लेसेस को फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए चंद्रपुर जो महाराष्ट्र में है वो कहाँ पर होगा? ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ पर है। तो ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ ही हमारा पूरा रीजन है, तो यहाँ पर, यहाँ पर या फिर वो कहीं पर भी पूरे में से लोकेट हो सकता है। एंड सेम इस तरीके से equator के साउथ में जो है ट्वेंटी डिग्री साउथ है, यहाँ पर जो हमारा बेलो हॉरिजॉन्टे है वो यहाँ पर पूरे इस रीजन में कहीं पर भी लोकेट हो सकता है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब figure 2.2 में ये बताया हुआ है कि as we move away from the equator the size of the parallels of latitude decreases. यहाँ पर बताया कि जैसे जैसे हम equator से दूर होते जाते हैं तो जो parallels of latitude जो होता है वो डिक्रीज होता है, उनका जो साइज होता है। ये देखिए ये हमारा equator है, तो equator से जैसे जैसे हम पोल्स की तरफ जा रहे हैं तो उससे क्या हो रहा है कि जो इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो कम होती जा रही है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा डिस्टेंस थी, उसके बाद यहाँ पर थोड़ी कम हुई, फिर यहाँ पर थोड़ी और कम हुई, और यहाँ तक आते जो डिस्टेंस है वो बिल्कुल ही कम हो गई है। तो यहाँ पर यही बात बताई गई है। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है वो है इंपॉर्टेंट parallels of latitudes. तो यहाँ पर देखिए हमने जो equator के बारे में पढ़ा, नॉर्थ पोल के बारे बारे में पढ़ा, तो यहाँ पर देखिए एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक आता है इंपॉर्टेंट parallels of latitude. देखिए हम लोगों ने equator के बारे में, नॉर्थ पोल के बारे में, साउथ पोल के बारे में, इन सब के बारे में पढ़ा। इसके अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट parallels of latitude है। कितने हैं वो? चार इंपॉर्टेंट parallels of latitude है। कौन कौन से उनको देखते हैं। फर्स्ट है Tropic of Cancer, twenty three and half degree north पर है नदर्न हेमिस्फीयर में। सेकेंड है Tropic of Capricorn, twenty three and half degree south पर है। और थर्ड है Arctic Circle, कहाँ पर है ये? Sixty six and half degree पर लोकेट है नॉर्थ equator के नॉर्थ में। एंड जो Antarctic Circle है वो सिक्सटी सिक्स एंड हाफ पर लोकेट है कहाँ पर? साउथ ऑफ the equator, यानी equator के साउथ में। इसको हम एक पिक्चर के थ्रू समझते हैं, बुक में पिक्चर दी हुई है। ये देखिए हमारा equator जिसके बारे में भी हम लोगों ने ऊपर पढ़े, और ये जीरो डिग्री पर लोकेट है। ऊपर जाते हैं नॉर्थ की तरफ, तो यहाँ पर twenty three and half degree जो नॉर्थ है, यहाँ पर क्या है हमारी ये Tropic of Cancer है। And sixty six and half degree north पर क्या है ये हमारा Arctic Circle लोकेट है। यहाँ पर जब हम नीचे आते हैं सेम इस तरीके से, तो twenty three and half degree south पे हमारा Tropic of Capricorn है and sixty six and half degree पर हमारा क्या है ये Antarctic Circle है। तो यहाँ पर ये जो है चार parallels of latitude है, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn and Arctic Circle and Antarctic Circle. तो इन सब के बारे में हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है। अब नेक्स्ट है heat zones of the earth. तो अब हम लोग heat zones of the earth करेंगे। देखिए हीट जोन्स क्या है, जो भी सन की रेज आती है, सन की जो हीट आती है उसके अकॉर्डिंग अर्थ को जो है वो तीन जोन में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है टॉरिड जोन, और सेकंड है टेम्परेट जोन, और थर्ड है फ्रिजिड जोन। तो ये जोन्स क्या है इसको एक बार हम देखते हैं।
देखिए टॉरिड जोन की बात करें तो टॉरिड जोन में क्या होता है, सन जो होता है वो एग्जैक्टली ओवरहेड होता है, यानी सन जो होता है बिल्कुल सर के ऊपर होता है साल में एक ना एक बार। जितने भी लैटिट्यूड जो Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn के बीच में बनते हैं, मतलब Tropic of Capricorn and Tropic of Cancer के बीच में जितने भी लैटिट्यूड होते हैं वहाँ पर सन की जो रेज होती है, सन जो होता है वो बिल्कुल ओवरहेड होता है, 90 डिग्री पर सन लोकेट होता है और वहाँ से उसकी जो रेज होती है बिल्कुल सीधी पड़ती है Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn के बीच में। तो इस वजह से क्या होता है, ये जो एरिया होता है वो मैक्सिमम हीट जो है रिसीव करता है और इस वजह से इसको टॉरिड जोन कहा जाता है। यहाँ पर देखिए एक टॉर्च के एग्जाम्पल से दिखाया हुआ है, टॉर्च लाइट के एग्जाम्पल से, कि सन जो होता है वो बिल्कुल ओवरहेड ओवरहेड होता है। जब सन ओवरहेड होगा तो उसकी जो हीट होगी वो क्या होगी, वो एक लिमिटेड एरिया में पड़ेगी और बिल्कुल तेज़ पड़ेगी। इस वजह से क्या होता है, ये एरिया जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है। तो अगर हम इसको पिक्चर के थ्रू देखें तो देखिए यहाँ पर Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn यानी twenty three and half degree north से लेकर यहाँ पे twenty three and half degree south, इसके बीच में जितने भी लैटिट्यूड बन रहे हैं यहाँ पे one two three four five करके ऐसे यहाँ पर और नीचे भी वन टू थ्री फोर करके, तो जितने भी लैटिट्यूड बन रहे हैं यहाँ पर जो सन की रेज होती है वो बिल्कुल सीधी पड़ती है, क्योंकि सन यहाँ पर होता है और सन की रेज जो है वो बिल्कुल सीधी पड़ती है। इस वजह से ये जो पूरा एरिया होता है वो मैक्सिमम हीट रिसीव करता है और इसको हम लोग टॉरिड जोन कहते हैं। अब अगर बात करें टेम्परेट जोन की, तो टेम्परेट जोन में क्या होता है कि मिड डे में जो सन होता है वो never shines overhead on any latitude beyond the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. तो सन जो होता है वो Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn के बीच में जो है वो कभी भी बिल्कुल ओवरहेड शाइन नहीं करता। सन जो होता है, सन की जो रेज होती हैं वो एक एंगल से जो है वो पोल से पड़ती हैं। जैसे जैसे वो पोल्स की तरफ जाती है तो सन की जो रेज होती हैं वो डिक्रीज़ होने लगती हैं, वो एक एंगल बनाकर आती हैं और पोल्स की तरफ जाते थे डिक्रीज़ होने लगती हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि जितना भी एरिया जो Tropic of Cancer और Arctic Circle जो कि नदर्न हेमिस्फेयर में है and Tropic of Capricorn and Antarctic Circle जो कि सदर्न हेमिस्फेयर में है, यहाँ पर जो है वो हीट बहुत ज़्यादा रिसीव नहीं होती और यहाँ पर जो टेम्परेचर होता है वो मॉडरेट होता है और इस वजह से इसको टेम्परेट जोन कहा जाता है। देखिए यहाँ पर जो टॉर्च लाइट का एग्जाम्पल दिया हुआ यहाँ, यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो सन की रेज होती हैं वो एक एंगल बनाकर पड़ती है। मान लीजिए सन है, सन की रेज क्या कर रही है, वो एक एंगल में पड़ रही है और ये मैक्सिमम एरिया कवर कर रही हैं। तो जब मैक्सिमम एरिया कवर करती है तो उनकी हीट जो होती है वो उतनी ज़्यादा नहीं पड़ती, वो तिरछी पड़ती है। इस वजह से क्या होता है, हीट जो होती है वो कम फील होती है। तो अगर इस पिक्चर के थ्रू देखें तो यहाँ पर देखिए जो ये हमारा नदर्न हेमिस्फेयर है, यहाँ पर Tropic of Cancer से लेकर Arctic Circle तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो एरिया है, और नीचे में अगर देखें सदर्न हेमिस्फीयर में Tropic of Capricorn से लेकर Antarctic Circle जो ये वाला एरिया है, यहाँ पर सन की जो रेज होती हैं वो एक एंगल से पड़ती हैं। हमारा सन जो होता है वो यहाँ पर होता है तो यहाँ पर बिल्कुल सीधी रेज पड़ेंगी, पर यहाँ पर जो रेज है सन की वो तिरछी पड़ेंगी। तो इस वजह से क्या होता है, ये जो वाला जो एरिया होता है वो मिनिमम हीट मतलब रिसीव करता है, इतना ज़्यादा हीट रिसीव नहीं होता जितना कि इस वाले एरिया में जो हीट है वो रिसीव होता है। तो इस वजह से यहाँ का टेम्परेचर क्या होता है, वो मॉडरेट होता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं फ्रिजिड जोन की। फ्रिजिड जोन में क्या होता है कि जो भी एरिया लाई करता है बिटवीन Arctic Circle नॉर्थ और नॉर्थ पोल में और नदर्न हेमिस्फेयर में एंड Antarctic Circle और साउथ पोल कहाँ पर, सदर्न हेमिस्फेयर में, आर वेरी कोल्ड। ये बहुत ही ज़्यादा ठंडे होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सन जो होता है वो यहाँ पर नहीं आता, सन की जो रेज होती है वो यहाँ पर हॉरिजॉन में पड़ती है, मतलब पड़ती ही नहीं है एक तरह से देखा जाए तो। Therefore its rays are always slanting and provide less heat. यहाँ पर जो रेज होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा तिरछी पड़ती हैं और इस वजह से जो होता है ये एरिया जो होता है फ्रिजिड जोन होता है। ये वाला जो एरिया होता है देखिए, ये वाला और ये वाला, यहाँ पर जो सन की रेज होती हैं इस एरिया में पड़ती हैं, क्योंकि सन जो होता है वो यहाँ पर होता है तो उसकी रेज यहाँ पर तो सबसे ज़्यादा पड़ेगी और यहाँ पर थोड़ी कम पड़ेगी और यहाँ पर तो उसकी रेज जो है वो पड़ती ही नहीं इस एरिया में। इस वजह से ये जो एरिया होता है बहुत ही ज़्यादा ठंडा होता है और इस वजह से कहा जाता है फ्रिजिड जोन। तो अब बात करते हैं Longitudes की। देखिए Longitudes क्या होते हैं, ये भी कुछ एक तरीके की लाइंस होती है, रेफरेंस लाइन, जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बता दिया था कि हमारी अर्थ पे दो तरीके की लाइंस होती हैं, एक इस तरीके की लाइन होती है जिसको हम लोग लैटिट्यूड कहते हैं और दूसरी इस तरीके की लाइन होती है जिसको हम लोग लॉन्गिट्यूड कहते हैं। तो ये जो होती है ये भी एक रेफरेंस लाइन होती है। इनकी क्या ज़रूरत होती है, देखिए यहाँ पे बताया हुआ है कि किसी प्लेस की पोजीशन को फिक्स करने के लिए, तो देखिए यहाँ बताया हुआ है कि हमें किसी प्लेस की पोजीशन को फिक्स करने के लिए लैटिट्यूड के अलावा भी कुछ और चीज़ों की ज़रूरत होती है, कुछ और चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए ताकि हम किसी प्लेस की पोजीशन को जो है फाइंड आउट कर सके या उसको फिक्स कर सके कि वो कहाँ पर लोकेटेड है। एग्जाम्पल दिया हुआ है कि जो तोंगा आइलैंड है कहाँ पर, पैसिफिक ओशियन में है, और जो मॉरिशस आइलैंड में आइलैंड है वो कहाँ पर है, इंडियन ओशियन में। दोनों के दोनों जो है वो सेम लैटिट्यूड पर सिचुएटेड है, ट्वेंटी डिग्री साउथ पर। मान लीजिए ये हमारी अर्थ है और यहाँ पर जो है ट्वेंटी डिग्री साउथ लैटिट्यूड जो है वो है यहाँ पर, तो दोनों के दोनों जो है ट्वेंटी डिग्री साउथ जो लैटिट्यूड है यहाँ पर सिचुएटेड है। तो देखिए ट्वेंटी डिग्री साउथ है वो यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक है, तो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर या फिर कहीं पर भी वो लोकेट हो सकते हैं, बट वो यहाँ लोकेट है या यहाँ लोकेट है, इसके लिए जो है हमें लॉन्गिट्यूड की ज़रूरत होती है ताकि हम उसको एक जो उसकी स्पेसिफिक लोकेशन है उसको फाइंड आउट कर सकें। तो अब आगे यही है, now in order to locate them precisely we must find out how far east और west these places are from a given line of reference running from the north pole to the south pole. ये चीज़ यहाँ बताया हुआ है कि अब हमें कितना वो ईस्ट है और कितना वेस्ट है, इसके लिए हमें एक और लाइन ऑफ रेफरेंस की ज़रूरत है जो कि रन करे कहाँ, नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ, नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ रन करें, ताकि हम उनको यूज़ करके जो है किसी प्लेस की जो लोकेशन है उसको फाइंड आउट कर सकें। और ये जो लाइंस होती हैं रेफरेंस की, इसको हम क्या कहते हैं, मेरिडियंस ऑफ Longitudes कहते हैं। और आगे इसके बारे में बताया हुआ है कि जो डिस्टेंस होती है इनके बीच में, उसको हम लोग किसमें मेज़र करते हैं, डिग्रीज ऑफ लॉन्गिट्यूड में इसको मेज़र करते हैं, यानी डिग्रीज में मेज़र करते हैं इनको। और जितनी भी डिग्रीज होती है फिर उसको फर्दर मिनट में एंड फिर उसको सेकंड में डिवाइड किया जाता है। एंड ये जो होते हैं सेमी सर्कल्स होते हैं, इनके बीच कुछ डिस्टेंस होती है, जैसे जैसे वो पोल्स की तरफ आते हैं वो डिक्रीज़ होने लगती है और पोल्स पे आके बिल्कुल ये जीरो हो जाते हैं, जहाँ पे सारे मेरिडियंस मीट हो मीट करते हैं। कैसे, इसको हम पिक्चर के थ्रू देखते हैं। यहाँ पर देखिए, जैसे जैसे ये ऊपर की तरफ पोल्स की तरफ बढ़ते जा रही है, हमारे सारे मेरिडियंस हैं, तो जैसे जैसे पोल्स की तरफ जा रहे हैं, यहाँ पे इनके बीच में डिस्टेंस क्या है, बहुत ज़्यादा है। पर जैसे जैसे ये पोल्स की तरफ आ रही है, हमारा पोल है नॉर्थ पोल है, तो इनके बीच की डिस्टेंस क्या है, वो बिल्कुल कम होती जा रही है। और यहाँ पर जहाँ पे सारे ये मिल रहे हैं, सारे के सारे आके यहाँ पे ये क्या हो जा रही है, बिल्कुल इनकी जो बीच की डिस्टेंस है वो बिल्कुल जीरो हो जा रही है। तो यहाँ पर यही चीज़ बताई गई है। और अब आगे है कि unlike parallels of latitude all meridians are of equal length. देखिए, जब हमने लैटिट्यूड की बात की तो हमने देखा कि जो लैटिट्यूड होते हैं उनके जो बीच की डिस्टेंस होती है वो कम, मतलब कम होती जाती है, जैसे ऊपर की तरफ जाते हैं उनके बीच की जो डिस्टेंस होती है वो कम होती जाती है। बट अगर हम बात करें Longitude की, तो इनकी जो लेंथ होती है वो सेम रहती है, इनकी लेंथ जो है वो कम नहीं होती, इनकी लेंथ जो है वो इक्वल ही रहती है। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो गया था कि हम इन मेरिडियंस को नंबरिंग कैसे करें, मतलब इनको नंबर कैसे दें और कहाँ से इनको काउंट करें। तो सभी कंट्रीज़ ने ये डिसाइड किया कि जो काउंट है वो should be begin from meridian which passes through Greenwich. तो सब लोगों ने ये डिसाइड किया कि मेरिडियन से काउंटिंग स्टार्ट होगी जो जहाँ से ग्रीनविच जो है पास होता है, और ये जो है ब्रिटिश रॉयल ऑब्जर्वेटरी के पास जो है लोकेट है। और इस मेरिडियन को क्या कहा जाता है, prime meridian कहा जाता है। और इसकी जो वैल्यू है वो जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है, जहाँ से हम लोग काउंट करते हैं 180 degree eastward and 180 degree westward. क्या बताया इसको, मैं एक बार पिक्चर के थ्रू आपको बता देती हूँ। ये देखिए, ये हमारा जो है prime meridian है, ये जीरो डिग्री पर है। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, यहाँ से 180 डिग्री जो है वो ईस्ट की तरफ आते हैं, यहाँ से 180 डिग्री क्या आते हैं हम वेस्ट की तरफ आते हैं, यहाँ से 180 डिग्री वेस्ट एंड यहाँ पे 180 डिग्री ईस्ट की तरफ आते हैं। तो यहाँ पर यही बात बताई गई है। और ये जो prime meridian होता है ये किस पे होता है, ये जीरो डिग्री पर लोकेट होता है। और अब देखिए आगे बताया हुआ है कि prime meridian जो होता है वो हमारी अर्थ को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, eastern hemisphere and western hemisphere. तो यहाँ पर पिक्चर के थ्रू देखते हैं, देखिए हमारा जो हमारी ये अर्थ है वो इसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रही है। जो prime meridian है वो दो इक्वल पार्ट में इसको डिवाइड कर रहा है। इधर वाला जो पार्ट है इसको क्या बोलेंगे, ईस्टर्न हेमिस्फेयर, एंड इस वाले पार्ट को क्या बोलेंगे, वेस्टर्न हेमिस्फेयर। और ऐसे हम लोगों ने उसमें देखा था, जो हम लोगों ने लैटिट्यूड के बारे में पढ़ा था, कि वो जो है अर्थ को वो भी दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, northern hemisphere and साउदर्न हेमिस्फेयर में इसको डिवाइड करता था। तो अब यहाँ पर यही बताया हुआ है कि जो लॉन्गिट्यूड होते हैं इनको जो है हम लेटर ई जो है ईस्ट के लिए यूज़ करते हैं, डब्लू जो है वो वेस्ट के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर यही बताया हुआ है कि जो ये लॉन्गिट्यूड होते हैं उनको हम लोग ई लिखते हैं, ई से मतलब ईस्ट के लिए हम लोग ई लिखते हैं एंड वेस्ट के लिए हम लोग डब्लू लिखते हैं। जैसे हम लोगों ने लैटिट्यूड के लिए लिखा था, नॉर्थ के लिए एन लिखा था एंड साउथ के लिए हम लोगों ने एस लिखा था। सेम इसी तरीके से हम लोग ईस्ट के लिए ई लिखते हैं, डब्लू के लिए जो है वेस्ट यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर देखिए एक इंटरेस्टिंग बात बताई गई कि वन एट्टी डिग्री जो east and one eighty degree west meridian है वो सेम लाइन पर है, मतलब वो दोनों सेम लाइन पर लाई करते हैं। ये यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग बात बताई गई है। अब आगे है, now look at the grid of parallels of latitude and meridians of longitude on the globe figure 2.6। You can locate any point on the globe very easily if you know its latitude and longitude. तो वही बात बताई गई है कि अगर आप जो है किसी प्लेस के जो है लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड के बारे में जानेंगे तो आप किसी प्लेस की जो लोकेशन है उसको ईजिली जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। कि for example Dhubri in Assam is situated at 26 degree north latitude and 90 degree east longitude. Find out where these two lines cut each other, that point will be the location of Dhubri. तो अब देखिए बात करें हम असम की, तो यहाँ पर अगर हमें इसको लोकेट करना हो तो यहाँ पर हमारा 20 डिग्री नॉर्थ है, तो हमारा 26 डिग्री नॉर्थ जो होगा वो कहीं यहाँ पर लोकेट करेगा। एंड हमारा जो धुबरी है वो कहाँ पर है, 90 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड पर है। Twenty degree, 26 degree north पर हो गया यहाँ पे एंड 90 डिग्री ईस्ट पे, तो यहाँ पर हमारा 60 डिग्री ईस्ट है तो 90 डिग्री ईस्ट जो होगा कहीं यहाँ पर होगा। तो हमारा जो धुबरी है वो असम वो कहाँ पर होगा, यहाँ पर लोकेट होगा, जहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे। अब इसको और अच्छे समझने के लिए यहाँ पर एक पिक्चर दी हुई है, एक एक्टिविटी टाइप की दी हुई है, इसको एक बार करते हैं। देखिए यहाँ पर जो है वर्टिकल रो, वर्टिकल रो को जो है नंबर से दिखाया गया है एंड हॉरिजॉन्टल रोज को जो है वो लेटर से दिखाया गया है। जितने भी वर्टिकल्स वाले इसको 1 2 3 ऐसे दिखाया हुआ है और जो हॉरिजॉन्टल वाले इसको ए बी सी डी करके यहाँ पे शो किया हुआ है। तो अब हमें जो है इनको ड्रॉ करना है, जहाँ पर ये पॉइंट्स एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे वहाँ पे जो है छोटे-छोटे सर्कल्स बनाने हैं। जैसे कि यहाँ पर ये जो है वन वाली जो लाइन है यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रही है, तो यहाँ पर जो हमें सर्कल्स बनाने हैं ऐसे ऐसे करके। ओके, उसके बाद हमें क्या यहाँ बताया हुआ है कि let vertical line represents east longitudes and horizontal lines as north latitude. तो यहाँ पर बताया हुआ है कि जो वर्टिकल लाइंस है, जो ये, ये वाली लाइंस है वो किसको रिप्रेजेंट कर रही हैं, वो ईस्ट लॉन्गिट्यूड को रिप्रेजेंट कर रही हैं। एंड जो हॉरिजॉन्टल वाली लाइंस है, ये वाली जो लाइंस है वो नॉर्थ लैटिट्यूड को रिप्रेजेंट कर रही हैं। तो अब हम लोग देखेंगे कि जो सर्कल ए वाला, जो ये वाला सर्कल है वो बी डिग्री नॉर्थ पर, यानी बी जिसको हमने नॉर्थ माना हुआ है क्योंकि ये हॉरिजॉन्टल वाला है, तो बी डिग्री नॉर्थ पर एंड 1 डिग्री ईस्ट, यानी यहाँ पर ये 1 पर है तो 1 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड पर जो है वो लोकेट है। इसी तरीके से जो ये जितने भी सर्कल्स दिए हुए हैं बी सी डी ई जो है इसको हमें फाइंड आउट करना है। तो अब आगे का जो है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके बताइए और अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.